नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। jssc CGL और एलडीसी के लिए आपके लिए capsule series स्टार्ट किया गया था। Capsule series को बहुत ही अच्छे से थ्योरेटिकल मैनर में जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, चाहे वो हिस्ट्री के थे, चाहे वो पॉलिटी के थे, चाहे ज्योग्राफी के थे, चाहे वो इकोनॉमिक्स के थे, चाहे वो स्टैटिक जी के और करंट अफेयर पूरा आपको करवा दिया गया, ठीक है। अब कैप्सूल 39 के से, ठीक है ना, 38 के बाद जो 39 वाला कैप्सूल ख़त्म किया हमने, 40 कैप्सूल का आज पार्ट 2 होगा। तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। कैप्सूल 39 में हमने 3 वीडियो दिए हैं जिसमें आपको इंडियन हिस्ट्री के 150 सवाल प्रैक्टिस करवाया हूँ, ठीक है ना, जिसमें एंशिएंट, मॉडर्न, मेडाइवल तीनों रहा आपका। कैप्सूल 40 में हम लोग 3 पार्ट देखेंगे, जिसमें पार्ट 1, पार्ट 2 आज आ गया है, कल पार्ट थर्ड भी आ जाएगा। इसमें भी 150 सवाल भारत के भूगोल के हम लोग पूरा डिस्कशन करेंगे, क्योंकि आपने पूरा थ्योरी ख़त्म कर लिया। थ्योरी में ही आपको बहुत सारी चीज़ें हमने कवर करवा दी है कंसेप्चुअली, ठीक है ना, एकदम सिस्टमेटिक वे में। तो वहाँ पर जो भी चीज़ बचा हुआ है वो मैं इस प्रैक्टिस के दौरान आपको कवर करवा दे रहा हूँ। मतलब इतना है कि आप capsule series को अगर अच्छे से करके चले गए, एक तो आप 31 से लेकर 38 कैप्सूल पूरा, ठीक है, पूरा थ्योरेटिकल मैनर में, वन लाइनर मैनर में, सिस्टमेटिक वे में और कंसेप्ट ओरिएंटेड आप इसको ख़त्म कर सकते हैं। पर डे एक कैप्सूल भी ख़त्म करेंगे, हालांकि एक दिन में आप कोई कोई टॉपिक को दो दो कैप्सूल ख़त्म कर लेंगे, तो इसको मैक्सिमम टू मैक्सिमम 20 से 25 दिन में ख़त्म किया जा सकता है। बाकी प्रैक्टिस के लिए तो मैंने पहले ही कहा है कि आपको इसका प्रिंट आउट निकालना नहीं है, आप रात में सोते टाइम केवल इसका क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि सब कुछ मैं लिख करके आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए थ्योरेटिकल वे में हमने चीज़ों को समझा, आप प्रैक्टिस भी कर कर ले रहे हैं। बाकी आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, जिनको capsule series की पूरी की पूरी वीडियो नहीं मिल पा रही है, हालांकि प्लेलिस्ट बना रखा है, कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक दे दिया है। उसके अलावे मैथ में आपको 600 सवाल करवाए गए हैं विथ वीडियो सॉल्यूशन है आपका, उस 600 में ही आपके 20 सवाल छुपे हुए हैं। उसके अलावे झारखंड जीके का मैंने नोट्स तो नहीं, लेकिन बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक को अच्छे मैनर में एक अच्छा लेवल पे मैंने आपको प्रोवाइड किया वीडियो। तो वो सारा अगर वीडियो अगर आपको नहीं मिल पा रहा तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। और capsule series जिनको भी चाहिए होगा आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। कंप्लीट आपको capsule series की पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जा रही है। अभी तक 40 कैप्सूल हो गए, उसके पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, लेकिन केवल 38 कैप्सूल ही आपको प्रिंट आउट निकालने हैं। 39 और 40 और इसके बाद जो 41 आएगा, 42 आएगा, ये प्रैक्टिस है।
तो इसको आप जैसे सोते टाइम ही केवल आप इसको देखेंगे, क्योंकि आंसर भी मैंने एक जगह लिख दिया, तो इसको आप पीडीएफ से ही कंप्लीट करेंगे। तो जिनको चाहिए होगा ओनली केवल मात्र फी रखा गया है 200 और मैक्सिमम पेज की संख्या भी 200 ही है। तो प्रिंट आउट भी करेंगे तो 150 के अंदर, यानी कि 350 आप प्रिंट करके आपका पूरा मैं एड ऑन खर्च बता रहा हूँ, जिसमें आपका शानदार वे में हमने 30 में आपको कहा कि आप 20 क्वेश्चन को टारगेट कर रहे होंगे। तो जिनको चाहिए होगा आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, 200 फी है, इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप करेंगे। तो हमने 50 सवाल कंप्लीट कर रखा है। अब हम लोग इक्यावनवा सवाल से हम लोग स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को। 51 सवाल क्या पूछा गया आपसे, यहाँ से रिवर सिस्टम का बहुत से सवाल आपको कराया गया है, फसल से कराया गया है सवाल, मिट्टी से सवाल कराया गया है, बहुत सारे सवाल आज भी आपको कवर करवा दिया गया टॉपिक वाइज। तो पहला सवाल देखिए, रिवर सिस्टम को हमने बहुत अच्छे से Capsule series में ख़त्म करवाया है, वो जो कर लिए हैं तो फिर देखिए यहाँ पे आप एकदम बहुत मज़े से सवाल को बना रहे होंगे। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि किस नदी का प्राचीन नाम बिपाशा है। व्यास नदी को हम लोग प्राचीन नाम, प्राचीन नाम में क्या जानते हैं, व्यास, बिपाशा के नाम से जानते हैं। तो ये आप जब देखेंगे तो ये भी चीज़ें हमने बताई है। कर्नाटक का अलमाटी जो बांध है, आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है राज्य में कौन से राज्य में स्थित है अलमाटी बांध, तो कर्नाटक। और किस नदी पर यह बांध बनाया गया है, तो कृष्णा नदी। ठीक है भाई। 53 यानी कि तिरपनवा सवाल, नर्मदा नदी किस राज्य में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। ठीक है ना, अमरकंटक की पहाड़ियों में से जो निकलती है जो नदी नर्मदा नदी, वो किस राज्य में स्थित है, तो मध्य प्रदेश में स्थित है। चौथा चौवनवा सवाल, डैश जो है अलकनंदा और धौली गंगा नदी का संगम स्थल है। तो ये आप जब देखेंगे गंगा रिवर सिस्टम को जब मैंने पढ़ाया है 40-45 मिनट के वीडियो में, सारे प्रयाग, पांचों प्रयाग के बारे में मैंने समझाया। तो विष्णु प्रयाग कहेंगे, अलकनंदा और धौली गंगा का जहाँ संगम होता है उसे हम क्या नाम देते हैं, विष्णु प्रयाग। 55 क्वेश्चन, हिमालय पर्वत श्रृंखला का जो निर्माण है डैश की टक्कर से हुआ था, यानी कि जो हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ, ये भी मैंने अपने बताया है अपने कैप्सूल में, इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट, ठीक है ना, यानी यूरेशियन यानी कि यूरोप और एशिया का जो प्लेट है जिसमें आपका भारत स्थित है और इधर आपका इंडियन प्लेट, तो इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टक्कर खाने से आपका किस श्रृंखला का निर्माण हुआ था, किस पर्वत श्रृंखला का, तो हिमालय पर्वत श्रृंखला का। नेक्स्ट, कौन सी पर्वत श्रृंखला जो है भारत में सबसे पुरानी है, तो आप सभी को पता है भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला का नाम पूछा जाएगा तो अरावली पर्वतमाला हो जाएगा। डैश विश्व का सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है। देखिए आपसे पूछा जा रहा है डैश विश्व स्तर पर यहाँ पर बात की जा रही है, पूरे विश्व में अगर पूछा जाएगा सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन जो है आपका अमेजन है। अगला सवाल, ओजोन परत, ये भी मैंने करवाया है, वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है, तो समताप मंडल में पाई जाती है। एक वर्ष के दौरान हवा की दिशा में मौसमी बदलाव को, देखिए ये मैंने मानसून का भी डेफिनेशन बताया है, क्लाइमेट का भी डेफिनेशन बताया है, जलवायु का भी डेफिनेशन बताया था, ठीक है ना। तो एक वर्ष के दौरान जो इसमें टाइम पीरियड जो होता है ये कम होता है, किसमें, मानसून में, लेकिन वही जलवायु की बात की जाएगी तो उसका टाइम पीरियड अधिक होता है, तो इसको मैंने डिटेल में समझाया है।
एक वर्ष के दौरान हवा की दिशा में मौसमी बदलाव, ठीक है ना, एक वर्ष के दौरान हवा के दिशा में जो मौसमी बदलाव डैश को संदर्भित करता है, किसको रिप्रेजेंट करता है, तो ये किसको बता रहा होता है, मानसून को बतला रहा होता है। ग्रह से कुछ सवाल है, किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है, तो शुक्र ग्रह को जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। अगला सवाल, किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है, तो शुक्र ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है। और शुक्र को याद रखना है, शुक्र ग्रह को सुबह का तारा भी कहा जाता है, ठीक है। सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है, तो यूरेनस जो है सबसे ठंडा ग्रह है सौर मंडल का। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो बृहस्पति है। कौन सा ग्रह अन्य ग्रहों के विपरीत दिशा में घूमता है, तो आपका शुक्र ग्रह हो जाएगा। निम्न में से किस ग्रह को, किस ग्रह की घूर्णन अवधि सबसे कम है, तो बृहस्पति, ठीक है ना। निम्न में से किस ग्रह की घूर्णन अवधि सबसे कम है, तो बृहस्पति है। हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो बुध। हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो बुध ग्रह है। लंबे समय, अगला सवाल जो है आपसे, लंबे समय, ये रहा आपका, देखिए जो मैंने बताया मानसून और जलवायु के बीच का डेफिनेशन। लंबे समय जो यहाँ पर दिया गया है 25 वर्ष, मान लीजिए 25 वर्षों में लिए गए औसत मौसम पैटर्न के स्थान को क्या कहा जाता है, जलवायु। देखिए जलवायु क्या बतला रहा था, अगर आप इसको थोड़ा सा तोड़ेंगे जलवायु, ठीक है ना, जल यानी कि आपको जल कहाँ से मिलेगा, वर्षा से, ठीक है। और वायु, वायु अगर अधिक बह रही है तो आपको कैसा फील होगा, ठंडा। अगर वायु कम फील बह रही है तो कैसी लगेगी, गर्मी लगेगी, यानी कि ठंडा गर्म का एहसास हो रहा है, यानी कि टेम्परेचर की बात कर रही है। यानी कि जलवायु कैसी है किसी भी क्षेत्र की, वो क्या बतला रहा होता है, वहाँ पर वर्षा कितनी हो रही है, कितनी मात्रा में हो रही है, अधिक हो रही है या कम हो रही है, या फिर इसके अलावे वर्षा के अलावे आपका जलवायु क्या बतलाता है, वहाँ का तापमान के बारे में बतलाता है, ठीक है ना। जैसे कि आप आर्द्र जलवायु की बात कर रहे होंगे, जैसे कि मैं दो जलवायु को इसको कैटेगराइज करूं, एक मैं बोल रहा हूं आर्द्र जलवायु, ठीक है, और एक मैं बोल रहा हूं ड्राई क्लाइमेट, ठीक है ना, यानी कि सूखा जलवायु। तो आर्द्र इन द सेंस क्या, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी यानी कि मॉइस्चर होगा, तो ह्यूमिडिटी के कारण पानी की बात की जा रही है, नहीं आर्द्र, यहाँ पर पानी की मात्रा यानी कि क्वांटिटी ऑफ वाटर क्या होगी, अधिक होगी। वाटर की क्वांटिटी अधिक हो रही है, इट मीन्स क्या है, वहाँ पर वर्षा हो रही होगी, ठीक है। ड्राई है, ड्राई है इट मीन्स क्या है, यहाँ पर क्या होगा, गर्मी अधिक है, यानी कि टेम्परेचर अधिक है। तो समझ रहे हैं क्लाइमेट का मतलब, जलवायु का मतलब समझ में आया कि नहीं आया, जल और वायु, तो जल इन द सेंस किस पे डिपेंड करेगा, जल वर्षा के ऊपर डिपेंड करेगा। वायु अधिक चल रही है तो ठंडी और कम चल रही है तो गर्मी, यानी ठंडा गर्म यानी कि टेम्परेचर। तो जलवायु किसको बतला रहा होता है, जलवायु किसी भी क्षेत्र की अगर आपको बोल दी आर्द्र जलवायु है, इट मीन्स वहाँ पर वर्षा क्या हो रहा होगा, अच्छा हो रहा होगा। और अगर ड्राई जलवायु बोल दी जाए, ड्राई क्लाइमेट है किसी भी क्षेत्र की, तो इट मीन्स वहाँ पर क्या होगा, तापमान अधिक होगा, ठीक है।
नेक्स्ट सवाल क्या है कि देखिए ये जो जलवायु के बारे में ना, यहाँ से आप जब jpsc का पेपर देंगे तो आपको पढ़ना है इन्वायरमेंट के बारे में, ठीक है ना। बायो आप जब बायो बोल रहा हूँ, जब आप इन्वायरमेंट पढ़ेंगे आपको पंद्रह सवाल दिया गया है jpsc में, ठीक है ना, मिसलेनियस पार्ट में, जिसमें इन्वायरमेंट से सवाल पूछे जाते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि आर्द्र जलवायु को मिट्टी से जोड़ करके, ठीक है ना, वहाँ पर मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होगी, कौन सी पदार्थ होगी, यानी कि अम्लीय मात्रा होगी या फिर क्षारीय मात्रा होगी, या फिर मिट्टी को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला वह कौन सा कारक है, तो वो जलवायु ही होता है। मिट्टी के निर्माण में जलवायु का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। ये जब jpsc में हम देखिए, jpsc के लिए भी आपको मैं क्लास दूंगा बहुत शानदार वे में, पूरा जीके वाला सेक्शन और झारखंड जीके का भी सेक्शन दूंगा, ठीक है ना। तो परेशान नहीं हो होकर के अकबका करके कहीं भी चीज़ों को ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं दूंगा बड़ा शानदार वे में कंटेंट jpsc का भी, ये भी याद रखिएगा। खैर आगे चलते हैं, अगला सवाल, किसी मिट्टी को, किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है? तो काली मिट्टी को हम लोग किस नाम से जानते हैं? रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। अगला सवाल, मिट्टी के किस परत में ह्यूमस की सांद्रता सबसे अधिक होती है? तो ऊपरी जो मिट्टी होती है ना, उसमें ह्यूमस, ह्यूमस का मतलब समझ में आ रहा है कि ह्यूमस और आपका जो जीवाश्म होता है, ठीक है ना, ये दोनों जब मिट्टी में उपस्थित होती है तो ये जो होता है ना, ये मिट्टी की उर्वरता क्षमता को बतलाती है। जितना ज़्यादा ह्यूमस और जीवाश्म होगा, ह्यूमस मतलब क्या हो गया, जो सड़े गड़े जो पेड़ पौधे हो गए ना, वही हो गया आपका ह्यूमस। तो इससे आपकी जो मिट्टी की फर्टिलिटी है, उर्वरता क्षमता इससे बढ़ती है। तो ये जो है मिट्टी के किस परत में ह्यूमस की सांद्रता यानी कि कंसंट्रेशन ऑफ ह्यूमस सबसे अधिक होगी, तो मिट्टी की जो ऊपरी मिट्टी होती है या बोल सकते हैं मिट्टी की ऊपरी परत जो होती है उसमें आपको ह्यूमस की मात्रा मात्रा सबसे अधिक होती है। गेहूं की खेती किस प्रकार की मिट्टी में सबसे अच्छी होती है? तो अच्छे जल निकास वाली जो दोमट मिट्टी है, ठीक है ना, तो जब सॉइल आप पढ़ेंगे बहुत डिटेल में तो इसके बारे में आपको जानकारी दी जाती है दोमट मिट्टी के बारे में। किस मिट्टी को स्वयं जुताई की विशेषता के कारण सबसे कम जुताई की आवश्यकता होती है? तो काली मिट्टी जो है इसको बहुत ही कम जुताई की आवश्यकता होती है। किसी भी मिट्टी के अपेक्षा अगर बात की जाए, स्वयं जुताई की विशेषता के कारण ये अपने आप मतलब काफ़ी ज़्यादा जुताई हो, हु, हुई हो रहती है ये काली मिट्टी, तो इसमें हमें कम जुताई करनी पड़ती है अपेक्षाकृत दूसरे मिट्टी के। इसीलिए आपसे अगर पूछा जाता है कि किस मिट्टी को स्वयं जुताई की विशेषता के कारण सबसे कम जुताई की आवश्यकता होती है, तो वो कौन सी मिट्टी है? काली मिट्टी है। चावल की खेती के लिए डैश के साथ उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। चावल के खेती के खेती के लिए उच्च वर्षा की आवश्यकता तो होती है, साथ के साथ उच्च तापमान एवं उच्च आर्द्रता की भी आवश्यकता होती है, ठीक है भाई। देखिए अगर उच्च वर्षा है तो आर्द्रता क्या होगी, उच्च ही होगी, ये तो सिंपल सा कॉमन सेंस सेंस है। और उच्च वर्षा यानी कि वर्षा अधिक हो रही है तो वहाँ का टेम्परेचर भी क्या होगा, अधिक होगा। टेम्परेचर अधिक है तभी वहाँ पर वर्षा भी अच्छी खासी देखने को मिलेगी, ठीक है ना भाई। ये आपको याद रखना, ये सब कंसेप्ट है ज्योग्राफी का। फिजिकल ज्योग्राफी जब आप पढ़ेंगे तो ये सब कंसेप्ट है, ये सब रटने वाली चीज़ें नहीं है। बोला ना कि आपको कोई भी एग्जाम निकालने के लिए चार पांच चीज़ों की नीड है। एक आपको फर्स्ट क्या, सेल्फ मोटिवेशन, और ये सेल्फ मोटिवेशन कब मिलेगा आपको, जब आप चीज़ों को रिवाइज करेंगे। दूसरा, आपको नॉलेज होना चाहिए, सब्जेक्ट के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। ये लिमिटेड लिमिटेड चीज़ें पढ़ करके कभी नॉलेज नहीं मिलेगी, और अगर नॉलेज नहीं होगा तो पेपर नहीं निकलेगा भाई, ठीक है ना। देखिए वो तुक्के से निकल जाना वो अलग चीज़ है, हर स्टूडेंट के साथ ये चीज़ नहीं होती। वो तुक्के से किसी का हो गया अगर वो कैटेगरी वगैरह में है, एस सी एस टी में है, ओ बी सी में है तो। तीसरी बात, नॉलेज के साथ साथ आपको क्या होना चाहिए, आपके पास कॉमन सेंस होना चाहिए। कॉमन सेंस कहने का मतलब क्या कि जैसे मैंने यहाँ कहा कि उच्च वर्षा, अगर उच्च वर्षा हो रही है तो वहाँ पर क्या होगा, आर्द्रता अधिक है, यानी कि मॉइस्चर है भाई, पानी की मात्रा अधिक होगी, जल की मात्रा अधिक है, वर्षा हो रही है। और अगर उच्च वर्षा हो रही है तो वहाँ पर टेम्परेचर भी क्या होगा, हाई होगा, उच्च तापमान। तो ये ऑप्शन खोजते ही आप बना सकते हैं, ये आपको पढ़ा होने की जरूरत नहीं है, ये आपका कॉमन सेंस यहाँ से काम आएगा इस सवाल को बनाने के लिए। समझ गए भाई? अगले सवाल पे चलते हैं। पश्चिम बंगाल में जो स्थानीय तूफानों को किस डैश के रूप में जाना जाता है, तो काल वैसाखी के रूप में जाना जाता है। स्थायी तूफानों, जितने भी स्थानीय तूफान आते हैं पश्चिम बंगाल में, उन्हें काल वैसाखी के रूप में जाना जाता है। अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह, ये भी मैंने कराया है कि जल निकाय द्वारा अलग किया जाता है, जिसे क्या कहा जाता है, दस डिग्री चैनल से अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को अलग किया जाता है। सेरीकल्चर किसे कहा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, रेशम के कीड़ों का व्यावसायिक पालन। कौन सी जल डमरू मध्य श्रीलंका को भारत से विभाजित करता है, ये भी मैंने बताया है, पाक जल संधि। भारत की अधिकांश पश्चिमी सीमा किस पड़ोसी देश के साथ लगाती है, तो बांग्लादेश, ये भी मैंने करवाया है। विश्व में कॉफ़ी का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है, तो ब्राजील। ब्राजील में सबसे ज़्यादा जो अगर बात की जाए कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है पूरे विश्व में। पृथ्वी पर सबसे गहरा बिंदु जो है मरियाना ट्रेंच, ये मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है, तो प्रशांत महासागर में स्थित है। पृथ्वी का सबसे गहरा बिंदु ऐसे भी पूछा जाएगा कौन सा है, तो आपको याद रखना मरियाना ट्रेंच, और ये किस महासागर में स्थित है, तो प्रशांत महासागर में स्थित है, सबसे गहरी है ये। वायुमंडलीय परतों में सबसे ठंडी परत कौन सी है, तो मेसोस्फीयर है। विश्व में, ये भी मैंने करवाया है, विश्व में सबसे अधिक वर्षा किस स्थान पे होती है, विश्व में अगर बोला जाए तो मासिनराम। किस क्षेत्र में वर्ष भर दिन और रात की लंबाई लगभग बराबर होती है, तो जो विषुवतीय क्षेत्र है आपका, ठीक है ना, ये आपको पता होगा, इक्वेटर वाला जो एरिया है वहाँ पर दिन और रात की जो अवधि होती है बारह बारह घंटे की होती है। किस फसल को गोल्डन फाइबर के नाम से भी जाना जाता है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जूट को। और बंगाल में मेनली जो है गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है तो जूट को ही जाना जाता है, ठीक है। ऐसे भी आपसे पूछा गया सवाल, ये रिपीटेड क्वेश्चन है बहुत बार। भारत के किस भाग में कांटेदार पेड़ और झाड़ियाँ पाई जाती है, तो उत्तर पश्चिम वाला जो इलाका है, यानी कि उत्तर पश्चिम, उत्तर हो गया और ये सेंटर मानते हैं तो इसको पश्चिम भारत की मैप में, तो ये जो इलाका है यहाँ पर कांटेदार, ठीक है ना, पेड़ और झाड़ियाँ, जो रेगिस्तान वाला जो इलाका है, क्योंकि यहाँ पर वर्षा थोड़ा कम होती है, इसी कारण यहाँ पे कांटेदार पेड़ और झाड़ियाँ पाई जाती है, तो उत्तर पश्चिम। तो ये सब देखिए कॉमन सेंस वाला सवाल है ये सब।
विश्व के किस महाद्वीप को विज्ञान का समर्पित महाद्वीप भी कहा जाता है? तो अंटार्कटिका को। एक जीवित जीव और उसके पर्यावरण के बीच बातचीत का अध्ययन क्या है? पारिस्थितिकी है। भगीरथी और अलकनंदा का संगम डैश पर होता है तो देवप्रयाग में भगीरथी और अलकनंदा का संगम होता है। वर्षा को जो मापा जाने वाला जो उपकरण है उसको हम क्या कहते हैं? फेन गेज कहा जाता है। विश्व का सबसे छोटा महासागर तो आर्कटिक महासागर जो है विश्व का सबसे छोटा महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। चक्रवात को टाइफून के नाम से भी जाना जाता है जापान। जापान में जो चक्रवात को किस नाम से जाना जाता है? टाइफून के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल, चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर लगभग कितने दिनों में घूमता है? तो 27 दिनों में घूमता है। झूम की खेती या फिर स्थानांतरण खेती को किस नाम से जाना जाता है? तो स्लेस एंड बर्न खेती के नाम से भी जाना जाता है। सतह पर भूकंप के केंद्र के निकटतम बिंदु को क्या कहा जाता है? तो उपकेंद्र कहा जाता है। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है एक्वेरियम जो है आपका, जो घरों में आप यूज़ करते हैं, एक कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल आप बोल सकते हैं जो पारिस्थितिकी तंत्र है। मेंटल की ऊपरी भाग को क्या कहा जाता है? एस्थेनोस्फीयर। ये सब कुछ हमने करवाया है। भारत के अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप सहित मुख्य भूमि के तट रेखा की कुल लंबाई ये भी मैंने करवाया पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। सरदार सरोवर परियोजना कौन से शहर, इस जो सरदार सरोवर परियोजना है इसमें कौन कौन से शहर शामिल है आपका? तो महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, गुजरात है और राजस्थान है। छत्तीसगढ़ में स्थित बेलाडीला जो पर्वत श्रेणी है यहाँ पर कौन से खनिज मुख्यतः बहुत बहुत ही अधिक रूप में पाया जाता है? तो लौह अयस्क खनिज जो है बहुत अधिक यहाँ पर पाया जाता है आपका बेलाडीला पर्वत श्रेणी में। अब से पूछा जाएगा बेलाडीला पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़। बेलाडीला पर, पर, पर्वत श्रेणी में कौन से खनिज के मुख्यतः है? तो लौह अयस्क है। टिकाऊ और कठोर लकड़ी प्रदान करने वाले सुंदरी वृक्ष भारत में कहाँ पाए जाते हैं? सुंदरी वृक्ष तो मैंग्रोव वन में पाए जाते हैं। तो हंड्रेड क्वेश्चन ज्योग्राफी में आज हम लोग कंप्लीट करते हैं, ठीक है। और अगला एक और पार्ट हम लोग लाएंगे तो फिर हम ज्योग्राफी से निश्चित है कि अब आपका सवाल नहीं छूटेगा, क्योंकि डेढ़ सौ सवाल इधर है आपका और थ्योरेटिकल मैंने बहुत कुछ करवा दिया, ठीक है। तो आराम से ज्योग्राफी में तीन से चार सवाल यहीं से निकल जाएंगे। यहाँ से इन द सेंस कि ये डेढ़ सौ तो करना ही है सवाल आपको, साथ के साथ जो कैप्सूल में मैंने एक से अड़तीस तक कम से कम ज्योग्राफी में भी आठ नौ वीडियो मैंने दिया है भाई, उसको जब करेंगे तब जाकर ये तीन चार सवाल आपका पकड़ाएगा। देखिए कोई शॉर्टकट नहीं है, बिना मेहनत के सवाल को सही करना भी पॉसिबल नहीं है, चाहे कोई भी टीचर से आप पढ़ ले। बाकी जिनको अगर कंटेंट लेना होगा capsule series का, आप हमसे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। फिर से बता रहा हूँ टू हंड्रेड फी है, जिसमें आपको पूरा निचोड़ मैंने करवाया, ये नहीं कह रहा कि पूरा डिटेल है, हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी, पूरा निचोड़ है jssc CGL के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है भाई। चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में कैप्सूल फोर्टी का पार्ट थर्ड में ज्योग्राफी का, जिसमें आपको एक सौ यानी कि बाद हम लोग डेढ़ सौ सवाल कर लेंगे और फिर आपको ये पीडीएफ आपको ग्रुप में डाल दिया जाएगा, ठीक है भाई। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।